एक समय की बात है, एक गांव में एक अमीर आदमी रहता था। उसका एक बेटा था जो कुछ बुरी आदतों का आदी था। एक दिन अमीर आदमी अपने बेटे को एक साधु के पास ले गया और उसने साधु से अपने बेटे की मदद करने के लिए कहा, उसकी बुरी आदतों को छुड़ाने के लिए आग्रह किया। साधु ने उस लड़के को अपने साथ लेकर चलना शुरू कर दिया। जब वे एक बगीचे से होकर जा रहे थे तो कुछ कदम चलने के बाद साधु ने रुककर युवक को एक छोटे से पौधे को जमीन से बाहर निकालने के लिए कहा। उस युवक ने अपनी अंगुलियों से पौधे को पकड़ लिया और आसानी से जमीन से बाहर निकाल लिया। साधु ने सिर हिलाया और मन ही मन मुस्कुराया और वे फिर चलने लगे। कुछ समय चलने के बाद वे फिर रुके और साधु ने इशारा किया दूसरे पौधे की ओर, पिछले से थोड़ा बड़ा। युवक ने हाथ से पकड़ लिया और इसे थोड़े से प्रयास के साथ जमीन से बाहर निकाल लिया। कुछ दूर जाने के बाद साधु ने लड़के से एक झाड़ी उखाड़ने को कहा जो थोड़ा बढ़ गया था। युवक ने दोनों हाथों से झाड़ी पकड़ी और अपनी पूरी ताकत का इस्तेमाल करते हुए बहुत मुश्किल से उसे बाहर निकालने में कामयाब रहा। साधु ने फिर कहा, अब तुम वहां उस छोटे से पेड़ को देख रहे हो, कोशिश करो और उसे उखाड़ दो। उस युवक ने पेड़ को दोनों हाथों से पकड़ लिया और जितना हो सके उतना जोर से खींचा, लेकिन वह उसे हिला भी न सका। उस युवक ने हाँफते हुए कहा, यह असंभव है गुरुजी, मैं यह नहीं कर सकता। साधु ने कहा, जैसा कि तुम देख सकते हो, हमारी आदतों के साथ भी ऐसा ही है। अगर हम उन्हें बढ़ने दें और जड़ें जमा लेने दें तो यह हमारे लिए उन्हें रोकना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। इसलिए किसी भी बुरी आदत को जड़ से उखाड़ फेंकना चाहिए, इससे पहले कि वे अपने जड़ें जमा लें। हम अपने जीवन में देखेंगे तो पाएंगे हमारे जीवन में कितनी बार हम एक बुरी आदतों को अपने अंदर पनपने देते हैं जो छोटा पेड़ बन जाता है। कभी कभी हम जानते हैं कि हम कुछ गलत कर रहे हैं, फिर भी हम उसे हर रोज दोहराते रहते हैं। ये बुरी आदतें कुछ भी हो सकती हैं, जैसा कि सोशल मीडिया पर बहुत अधिक समय बिताना, बहुत ज़्यादा जंक फूड खाना, सुबह देर से उठना, अपनी शिक्षा की उपेक्षा करना, नशे के लिए ड्रग्स लेना या किसी काम को बार बार टालते रहना और बहुत कुछ। हम उस आदत को अपने अंदर पनपने देते हैं और धीरे धीरे वह आदत दिन ब दिन मजबूत होती जाती है और कुछ समय बाद वह समय आता है जब आप अपनी आदत नहीं बदल सकते, आप चाहो तो भी। इसलिए कोई भी बुरी आदत अभी छोड़ दो, इससे पहले कि यह आपके भीतर विकसित हो, क्योंकि आपकी आदतें ही यह तय करेंगी कि आपका भविष्य क्या होगा। ऐसे ही मोटिवेशनल कहानियों को सुनने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फिर अगले वीडियो के साथ। आपका दिन शुभ हो।